आज देखिए प्रश्नावली 8.2 10th class का ncert बुक का दोस्तों पहला का इसमें जो आज इस चैप्टर को टोटल ख़त्म कर देंगे, जिसमें देखिए फर्स्ट का 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर और 5 नंबर। फर्स्ट में दोस्तों 5 को क्वेश्चन दिया हुआ है, जिसमें आपको हम बता देते हैं कि आपको सबसे ज़्यादा, अ, किस पर जोर देना है। देखिए तीसरा नंबर है, चौथा नंबर है और पांचवा नंबर। दोस्तों ये काफ़ी वी वी आई ये तीनों क्वेश्चन है, लेकिन हम सीरियल नंबर से आपको क्वेश्चन बनाते हैं दोस्तों, और वीडियो को आप लगातार पूरा से पूरा देखेंगे और देखिए क्वेश्चन को कैसे बनाया जा रहा है। देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, साइन 60 डिग्री कॉस 30 डिग्री प्लस फिर साइन 30 डिग्री कॉस 60 डिग्री। अब देखिए इसको कैसे बनाएंगे, हम इसको लिखेंगे। आपको बताया, देखिए साइन 60 डिग्री, साइन 60 डिग्री का वैल्यू कितना होगा दोस्तों, वैल्यू चार्ट आपको याद नहीं है तो प्ले लिस्ट में जा करके आप देख लीजिए, वैल्यू चार्ट काफ़ी आसानी तरीका से समझा दिए हुए हैं, जिससे आप आसानी से फार्मूला को याद रख सकते हैं। अब देखिए इसको बना रहे हैं, देखिए साइन ती-, 60 डिग्री का कितना होगा वैल्यू, तो साइन 60 डिग्री का दोस्तों होता है रूट अंडर थ्री बाई टू। यहाँ देखिए इसके और इसके बीच में कोई चिन्ह नहीं है, तो इसका मतलब ये बुनका है और ये गुना का चिन्ह होगा, ठीक है। इसके बाद देखेंगे दोस्तों कॉस 30 डिग्री, कॉस 30 डिग्री का क्या होगा, तो कॉस 30 डिग्री का दोस्तों यही होता है, जो साइन 60 डिग्री का होगा वही कॉस 3 डिग्री का होगा। फिर यहाँ हम जोड़ लिखेंगे, इसके बाद फिर देखेंगे, अब इसके बाद क्या है साइन 30 डिग्री, ठीक है। तो देखिए दोस्तों साइन 30 डिग्री का वैल्यू कितना होगा, तो एक बटा टू होगा। फिर यहाँ गुने कॉस 60 डिग्री, कॉस 60 डिग्री का वैल्यू कितना होगा, तो एक बटा टू ही होगा। फिर अब क्या करेंगे यहाँ पर देखिए रूट तीन और रूट तीन के गुना करेंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, रूट नौ हो जाएगा। अब बट्टे में 2 और 2 को गुना करेंगे तो 4 हो जाएगा, फिर प्लस 1 और 1 का गुना करेंगे 1 और 2 2 को गुना करेंगे फिर 4 हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर हमको क्या करना है यहाँ देखिए दोस्तों आप वीडियो को आप पूरे से पूरे देखिए, जिससे कि आपको बेहतरीन तरीका से समझ में आएगा। अब देखिए 9 का वर्गमूल कितना हो जाएगा, 3 बट्टे में ये 4 प्लस एक बट्टे चार बराबर क्या हो जाएगा, इसको बटा का जोड़ कर लेंगे, चार एकम चार, तीन प्लस एक बराबर क्या होगा, चार बटा चार, इससे कट गया एक बराबर कितना हो जाएगा, तो एक आंसर हो गया, ठीक है। अब इस तरीका से दोस्तों हम देखेंगे क्या, दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, जो कि आप दोस्तों वीडियो में लगातार आप बने रहें। और फिर अब देखेंगे दोस्तों दूसरा नंबर क्वेश्चन है। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, टू टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर तीस डिग्री माइनस साइन स्क्वायर साठ डिग्री। तो क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे दो गुने, देखिए टेन पैंतालीस डिग्री का, टेन पैंतालीस डिग्री का क्या वैल्यू होगा दोस्तों, एक होता है, आई पर स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे, फिर प्लस देखिए कॉस तीस डिग्री, कॉस तीस डिग्री का वैल्यू क्या होगा, तो कॉस तीस डिग्री का वैल्यू होता है रूट अंडर थ्री बटे टू। दोस्तों यहाँ स्क्वायर है तो यहाँ होल स्क्वायर कर लेंगे माइनस, ठीक है। अब इसके बाद साइन साठ डिग्री, साइन साठ डिग्री का वैल्यू क्या होगा, वही होगा root under three by two, इस पर स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है हमको, फिर यहाँ लिखेंगे दो गुने एक का होल स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, एक होगा, प्लस रूट अंडर थ्री का, रूट अंडर थ्री का होल स्क्वायर कितना होगा, तो रूट दोस्तों नौ हो जाएगा, ठीक है, रूट नौ हो जाएगा। तो रूट नौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम डायरेक्ट लिख लेते हैं रूट तीन का होल स्क्वायर का क्या लिख लेंगे, तीन, अब बट्टे दो का होल स्क्वायर कितना होगा, चार, माइनस इसको भी लिख लेंगे क्या, तीन, अब बट्टे दो का चार हो गया। अब यहाँ क्या कर लेंगे हम, दो में एक से गुना करेंगे दो प्लस तीन बटे चार माइनस तीन बटे यहाँ पर भी दोस्तों चार। अब क्या करना है, देखिए इसके नीचे नहीं कुछ तो एक है। अब इसके बाद अब क्या कर लेंगे, यहाँ पर बटा भर के जोड़ घटाव कर लेते हैं, ठीक है। देखिए एक चार चार का एलसीएम कितना हो जाएगा, चार, तो क्या लिखना पड़ेगा, देखिए एक, एक में चार से भाग देंगे दोस्तों तो चार ही होगा, चार दूना कितना हो जाएगा आठ, प्लस चार एकम चार तो तीन माइनस कितना होगा चार एकम चार, तो यहाँ भी तीन हो गया। अब हमको इसको क्या करना है, यहाँ पर, यहाँ पर ये जोड़ वाला को जोड़ के साथ के जोड़ करके और घटा लेंगे, या ना तो दोस्तों ये देखिए तीन से तीन कट जाएगा तो कितना बचेगा आठ, अब बट्टा में ये दो बच गया, सॉरी चार हो गया, तो चार दूना कितना हो जाएगा आठ, मतलब कितना आंसर आ गया दोस्तों, तो तीन, अ, दो आ गया। अब इस प्रकार से हम देखेंगे क्या तीसरा नंबर दोस्तों क्वेश्चन देखेंगे, जो कि आप वीडियो में लगातार बने रहे। अब दोस्तों आपको वीवीआई क्वेश्चन जो होगा तीसरा, चौथा और पांचवा ये आपको बताने जा रहे हैं। अब देखिए दोस्तों ये तीसरा नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसको कैसे बनाना है, देखिए कॉस पैंतालीस, कॉस पैंतालीस डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो वन बाई रूट टू होगा, ठीक है। अब बट्टे यहाँ लिख लेंगे ऐसे करके, ठीक है दोस्तों। आप वीडियो में आप लगातार वीडियो को देखिए जिससे आपको पूर्ण रूप में समझ में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ क्या है, सेक तीस डिग्री, सेक तीस डिग्री का वैल्यू कितना होगा, दो बट्टे रूट अंडर थ्री, फिर प्लस कॉसेक तीस डिग्री, कॉसेक तीस डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, तो यहाँ हो जाएगा टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इससे आगे हमको प्रोसेस बनाना है तो क्या करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर नहीं कुछ है तो क्या करना पड़ेगा, एक लिख लेंगे। अब इसको नीचे वाला का बटा पर के जोड़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो बटा पर के यहाँ पर जोड़ कर लेते हैं, क्या लिखेंगे, एक बटे रूट टू हो गया और बटे यहाँ पर हम क्या करेंगे, बटा पर का जोड़ करेंगे, एलसीएम हो जाएगा यहाँ थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए रूट तीन रूट तीन एक मरतबे में हो गया, यहाँ हो जाएगा टू और प्लस इसको भी बटा पर के जोड़ करेंगे दोस्तों टू रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इससे आगे हमको प्रोसेस क्या करना है, देखिए यहाँ क्या है एक दो तीन चार, जब ये दोस्तों चार वो आ जाएगा ना तो इसका प्रोसेस क्या होगा, सो आप देखिए इसको लिखेंगे क्या, पहले ये लिख लेंगे एक बट्टे रूट टू लिखेंगे, ठीक है। अब गुने लिखेंगे और इसको दोस्तों पलटा लेंगे तो लिखेंगे क्या रूट थ्री और बट्टे में हमको लिखना पड़ेगा क्या two plus two root three. इस प्रकार से दोस्तों हम लिख लेंगे। जब इतना अगर लिख लेंगे हम, इसके बाद देखिए फिर क्या करते हैं। अब देखिए इसके बाद क्या करना है, एक और रूट तीन के गुना करेंगे दोस्तों क्या हो जाएगा रूट तीन बट्टे। अब देखिए इसको क्या करना है, यहाँ कोष्ट में ले लेते हैं, तो ये दो से पहले ये रूट दो से दो में गुना होगा तो क्या हो जाएगा टू रूट टू हो जाएगा, फिर प्लस अब रूट टू में टू रूट थ्री से गुना करेंगे क्या होगा, टू रूट सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद फिर हमको क्या करना है, यहाँ लिखेंगे ऐसे और लिखेंगे रूट थ्री बट्टे क्या होगा। अब देखिए दोस्तों एक बात आपको हम बता देते हैं कि यहाँ जो इसका आंसर जो है, आंसर मिलाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसको दोस्तों हमको पलट लेना पड़ेगा, ठीक है। जब भी हम इसको पलट लेंगे ना तो क्या कर लेंगे, पहले यहाँ लिख लेते हैं, या इसमें दो कॉमन हो जाएगा, ठीक है, दो कॉमन हो जाएगा तो इसको हम लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे, रूट सिक्स और प्लस रूट टू। इतना करने में भी हमको कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, फिर इसके बाद दोस्तों यहाँ लिख लेंगे और इसको क्या करना पड़ेगा, हरों का परिमेयकरण, ठीक है। यहाँ क्या करेंगे, हरों का परिमेयकरण, इसको दोस्तों सिर्फ करना पड़ेगा। तो यहाँ लिखेंगे क्या, रूट थ्री अब बटे क्या हो जाएगा, ये टू, ये कोष्ट में हो गया क्या, root six plus root two. अब यहाँ तो ऐसे हो गया, अब ये से लिखेंगे, लिखेंगे क्या, root six minus root two बट्टे क्या हो जाएगा, यहाँ लिखेंगे root six minus root two. अब आपको बता दें कि देखिए यहाँ हरों का परिमेयकरण कैसे किए, ऊपर वाले को अंश कहा जाता है, नीचे वाले को हर। यहाँ प्लस है, जब ये प्लस हो जाएगा तो ऊपर नीचे माइनस से गुना करना पड़ेगा, अगर यहाँ माइनस रहेगा तो ऊपर नीचे प्लस से गुना करना पड़ेगा। अब इसको हम जब गुना करेंगे तो देखिए कैसे हम गुना करते हैं, ठीक है। आप वीडियो में लगातार बने रहेंगे। रूट तीन और रूट छः को गुना करेंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, रूट अंडर अठारह माइनस, फिर इसको गुना करेंगे क्या हो जाएगा, रूट अंडर सिक्स और बट्टे हो गया। देखिए ये टू का टू तो खर रह गया ऐसे। अब इसको क्या करना है, देखिए इसको भी कोष्ट में ले लिए तो क्या हो गया, A plus B into A minus B, ठीक है। अब किसी को सूत्र अगर हमको समझ में नहीं आ रहा है तो हम बिना सूत्र को कैसे बना सकते हैं। देखिए इसमें अंतर क्या है, सिर्फ प्लस माइनस का अंतर है, ठीक है। देखिए यहाँ रूट सिक्स है, यहाँ रूट सिक्स है, तो दो रूट सिक्स है तो क्या लिख लेंगे, रूट अंडर सिक्स का होल स्क्वायर और माइनस प्लस माइनस माइनस, इसमें भी रूट टू है दो गो, तो दो का एना होल स्क्वायर लिख लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद फिर हमको अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए अगला प्रोसेस हमारा होगा रूट अंडर अट्ठारह और माइनस रूट अंडर सिक्स बट्टे क्या होगा, ये टू का टू हो गया। देखिए रूट छः, रूट छः का दोस्तों होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो रूट छत्तीस हो जाएगा, और छत्तीस का वर्गमूल छः होता है कि नहीं होता है, तो होता है, तो यहाँ हम लिखेंगे छः फिर माइनस, ठीक है, फिर हम क्या लिख लेंगे माइनस। अब इसके बाद हम फिर हम क्या करेंगे, यहाँ देख लीजिए इसका भी हो जाएगा दोस्तों उस प्रकार से, तो यहाँ हो जाएगा दो ही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए रूट टू का होल स्क्वायर क्या होगा, रूट अंडर चार होगा, चार का दो हो जाएगा। अब ऐसे हम लिख लिए। अब इसके बाद हमको क्या करना है, देखिए इसमें अगर हम इसको अगर आंसर हम मिलाना चाहते हैं और जब हम आंसर मिलाएंगे तब देखिए हमको क्या करना पड़ जाएगा। तो देखिए क्या करना पड़ जाएगा, यहाँ हम 18 का ये रूट में है ना, 18 का एलसीएम करेंगे तो कितना हो जाएगा, 18 का एलसीएम अगर हम कर लेते हैं तो दो से नौ हो जाएगा, तीन तिया नौ, तो मतलब कितना हम लिख सकते हैं, इसको जब जोड़ा मिल जाएगा तो बाहर निकालना पड़ता है एगो, तो लिख सकते हैं तीन रूट टू और माइनस रूट सिक्स, ठीक है। अब बट्टे में देखिए दो गुने और इसको घटा देंगे दोस्तों तो चार हो जाएगा, तो यहाँ हम क्या लिख लेंगे थ्री रूट टू और माइनस रूट सिक्स, अब बट्टे में क्या हो जाएगा आठ। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा ये क्या हो गया, तो आंसर हो गया, ठीक है। अब वीडियो में दोस्तों लगातार आप बने रहेंगे। अब देखिए हम चौथा नंबर क्वेश्चन आपको बताने जा रहे हैं जो काफी वीवीआई क्वेश्चन है, वीडियो में लगातार बने रहें। अब देखिए दोस्तों ये चौथा नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या कह दिया कि साइन तीस डिग्री प्लस टेन पैंतालीस डिग्री माइनस कॉसेक तीस डिग्री बटे सेक तीस डिग्री प्लस कॉस साठ डिग्री प्लस कॉट पैंतालीस डिग्री है, ठीक है। तो अब देखिए इसको हम कैसे बनाएंगे। साइन तीस डिग्री का वैल्यू कितना होगा, तो एक बटा टू होता है, प्लस टेन पैंतालीस का कितना होगा, तो एक होगा, अब माइनस देखिए कॉसेक तीस डिग्री, तो कॉसेक तीस डिग्री का क्या होगा, तो यहाँ हो जाएगा कॉसेक तीस डिग्री का होगा दोस्तों दो हो जाएगा, ठीक है। कॉसेक तीस डिग्री का कितना हो जाएगा, तो दो हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर क्या है, क्वेश्चन यहाँ साठ डिग्री है, ठीक है। तो यहाँ हमको कॉसेक साठ डिग्री का लिखना पड़ता, क्वेश्चन दोस्तों मिस्टेक थोड़ा सा हो गया लिखने में। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ कॉसेक साठ डिग्री क्या होगा टू, और बट्टे में यहाँ रूट थ्री लिख लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद फिर यहाँ बट्टे करेंगे और इसको लिखेंगे, ठीक है। अब इसको क्या होगा, देखिए कॉसेक तीस, कॉसेक तीस डिग्री का क्या होगा, टू बट्टे रूट थ्री हो जाएगा और फिर प्लस कॉस साठ डिग्री, कॉस साठ डिग्री का कितना हो जाएगा, तो एक बट्टे टू हो जाएगा और प्लस टेन पैंतालीस डिग्री का दोस्तों एक हो जाएगा। इस प्रकार से हमने लिख लिया। अब इसके बाद फिर हमको क्या करना है, तो यहाँ देखिए हमको क्या करना है, यहाँ हम क्या करेंगे, इसके नीचे नहीं कुछ तो एक और इसके भी नीचे नहीं कुछ तो एक, इसको हम क्या कर लेंगे, बटा पर जोड़ करेंगे। जब ये दोस्तों जब हम इसको एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, टू रूट थ्री ही हो जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या होगा, देखिए दो से दो कट गया तो बचा रूट तीन, रूट तीन में एक से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा रूट थ्री प्लस, देखिए अब एक में टू रूट थ्री से तो उतना ही हो जाएगा, लिखना पड़ेगा टू रूट थ्री और क्या लिखना पड़ेगा, देखिए रूट थ्री से रूट थ्री कट गया, क्या होगा तो दो बच गया, दो दूना चार, यहाँ लिख लेंगे माइनस चार और बट्टे में, ठीक है, बट्टे में आप लिखेंगे। अब देखिए इसको भी हम क्या करना पड़ेगा, वही बटा पर का जोड़ घटाव करना पड़ेगा, तो इसका भी एलसीएम टू रूट थ्री हो जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, देखिए रूट थ्री से रूट थ्री खत्म हो गया, बचा दो, दो दूनी चार हो गया और फिर प्लस, देखिए दो से दो कट गया, बचा क्या रूट यहाँ थ्री और प्लस एक बच गया। आपको बता दें दोस्तों कि इसमें देखिए एक दो तीन चार गो है, तो इसको अब किस प्रकार से लिखना पड़ेगा, पहले हम इसको इतना ही लिख लेते हैं। तो इसको देखिए क्या करेंगे हम, देखिए यहाँ रूट तीन है, रूट तीन है, इसके पीछे दो है और इसके पीछे नहीं कुछ होगा दोस्तों तो एक हो जाएगा। तो इसको दोनों को जब जोड़ेंगे ना तो क्या लिखेंगे, थ्री रूट थ्री और माइनस चार, बट्टे में हम क्या कर लेंगे, ये लिख लेंगे टू रूट थ्री। अब देखिए यहाँ ये तो लिखा गया, अब इसको दोस्तों यहाँ पर पलटना है तो यहाँ गुने लिखेंगे, लिखेंगे क्या टू रूट थ्री और बट्टे, इसको जब हम अगर जोड़ेंगे तब हमको कितना यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए इसको जब भी हम जोड़ेंगे ना तो देखिए हमको यहाँ पर कितना आ जाएगा दोस्तों। इसको बटा पर का हम जोड़ किए हैं तो इतना आ गया, थ्री से दो दूनी चार। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा भी मिस्टेक हो गया कि यहाँ हमको टू रूट थ्री हो जाता, टू रूट क्या हो जाता यहाँ थ्री हो जाता, इसको बटा पर जोड़ करते तो, तो इस प्रकार से यहाँ पर भी कितना हो जाएगा, इसको भी थ्री रूट थ्री और प्लस यहाँ फोर हो जाएगा, इससे ये कट जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा हल्का मिस्टेक हो गया है। अब इसके बाद देखिए यहाँ लिख लेंगे हम क्या, three root three minus four और बट्टे क्या लिखेंगे थ्री रूट थ्री और प्लस फोर। अब इतना आ गया, जब ये इतना आ गया तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, तो हरों का परिमेयकरण करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ हरों का परिमेयकरण करेंगे, ठीक है, हरों का परिमेयकरण करने पर तो अब इसको भी हम लिख लेंगे इतना three root three minus four और बट्टे में क्या लिख लेंगे three root three plus four. हर का परिमेयकरण करेंगे दोस्तों तो इस प्रकार से यहाँ पर हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हमको लिखना, sorry three root three minus four और बट्टे में क्या हो जाएगा ये three root three minus four. इस प्रकार से दोस्तों हमको लिखा जाएगा। जब ये हम इस तरीका से लिख लेंगे इसके बाद हमको फिर क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ दोनों ये एक रंग है, जब ये एक रंग है तो क्या करना पड़ेगा थ्री रूट थ्री माइनस इतना का होल स्क्वायर लिखना पड़ेगा और बट्टे देखिए ये a plus b into a minus b के फॉर्मूला पर है। तो देखिए यहाँ क्या है तीन रूट तीन, यहाँ भी तीन रूट तीन, तो क्या कर लेंगे सीधा तीन रूट तीन का ऐसे होल स्क्वायर कर लेंगे, प्लस माइनस माइनस हो गया, यहाँ चार का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ना पड़ेगा, तो इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ने के लिए हमको करना पड़ेगा क्या, तो देखिए यहाँ सूत्र क्या होता है ए स्क्वायर, तो लिखेंगे थ्री रूट थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस फिर होता है टू गुने थ्री रूट थ्री गुने फोर और प्लस फोर का ऐसे होल स्क्वायर बटे में हम क्या कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर अब इसको जो यहाँ लिखा हुआ है थ्री रूट थ्री का होल स्क्वायर, तो यहाँ क्या लिख सकते हैं हम, तीन का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, तो नौ होगा, और रूट नौ रूट तीन का होल स्क्वायर क्या होगा, तो नौ ही होगा। अब देखिए नौ गुने रूट नौ का वर्गमूल तीन, तो तीन का मतलब नौ तिया सत्ताईस, तो क्या लिख सकते हैं थ्री रूट थ्री का होल स्क्वायर को कितना लिख सकते हैं सत्ताईस, तो यहाँ लिख लेंगे सत्ताईस माइनस सोलह। अब देखिए इसके बाद फिर हमको क्या करना है यहाँ पर, तो दोस्तों यहाँ पर भी वही बात है, तो यहाँ लिख लेंगे हम सत्ताईस, इसके बाद माइनस। अब देखिए इसको गुना करेंगे तो कितना होगा, दो तिया छः चौक चौबीस, लिखेंगे चौबीस रूट थ्री प्लस चार का स्क्वायर सोलह। अब बटे देखिए अब सत्ताईस में से सोलह घटेगा तो कितना बचेगा हमको, सत्ताईस में से सोलह घट जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पर हमको ग्यारह बच जाएगा, यहाँ पर हम लिख लेंगे ग्यारह लिख लेंगे।
ठीक है, यहाँ पर हम ग्यारह लिख लेंगे। अब इसके बाद फिर हमको क्या करना है, तो अब इसके बाद हमको करना यहाँ पर क्या है दोस्तों, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। देखिए ये 27 और 16 को दोनों को जोड़ लेंगे, 27 और 16 को जोड़ेंगे तो कितना होगा, सात छः तेरह, चार तैंतालीस माइनस चौबीस रूट तीन अब बट्टे में ग्यारह। तो दोस्तों फाइनली आपको बता दें कि यही यहाँ पर हमको इतना आंसर लाना था, जो कि ये चौथा नंबर दोस्तों क्वेश्चन था। अब हम देखेंगे क्या, अब पांचवा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। अब देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को कैसे बनाया जाएगा। यहाँ लिखा है पाँच कॉस स्क्वायर साठ डिग्री, ठीक है, तो इसको लिखेंगे क्या, पाँच गुने कॉस साठ डिग्री। कॉस साठ डिग्री का वैल्यू क्या होगा दोस्तों, तो एक बट्टे टू होता है, एक बट्टे टू। यहाँ होल स्क्वायर है, यहाँ लिख लेंगे होल स्क्वायर, फिर प्लस देखिए यहाँ चार है तो चार गुने यहाँ क्या है सेक स्क्वायर तीस डिग्री। तो देखिए सेक तीस डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो सेक तीस डिग्री का वैल्यू होता है टू बट्टे रूट थ्री का ऐसे होल स्क्वायर, तो होल स्क्वायर माइनस टेन पैंतालीस डिग्री का क्या होगा, एक, एक का यहाँ होल स्क्वायर हो गया बट्टे। अब फिर क्या करना है यहाँ देखिए साइन स्क्वायर तीस डिग्री, तो साइन तीस डिग्री का वैल्यू कितना होगा, तो एक बट्टे टू होगा, यहाँ होल स्क्वायर तो होल स्क्वायर कर लेंगे, फिर प्लस कॉस तीस डिग्री, कॉस तीस डिग्री का वैल्यू कितना होगा, तो रूट अंडर थ्री बटे टू का ऐसे होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों फिर हमको क्या करना है, देखिए पाँच गुने एक का स्क्वायर एक हो जाएगा और दो का स्क्वायर दोस्तों चार हो जाएगा, फिर प्लस चार गुने क्या हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा बट्टे में रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा दोस्तों, तो रूट नौ हो जाएगा, ठीक है, रूट नौ, रूट नौ का वर्गमूल तीन हो जाएगा, तो डायरेक्ट यहाँ हम तीन लिख लेंगे, माइनस एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, ठीक है। अब इसके नीचे नहीं कुछ तो हम एक मन से कर लिए। अब फिर यहाँ क्या करना पड़ेगा, देखिए एक का यहाँ अब एक का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो एक हो जाएगा बट्टे दो का चार, फिर प्लस उसी प्रकार से रूट नौ तीन है, तीन का स्क्वायर नौ, नौ का तीन हो जाएगा बट्टे दो का स्क्वायर चार। अब इसके बाद फिर हमको दोस्तों क्या करना है, यहाँ देख लीजिए इसको गुना करेंगे, पाँच में एक से गुना करेंगे तो पाँच, अब बटा में यहाँ चार हो गया, फिर प्लस अब देखिए चार में चार से गुना करेंगे सोलह बट्टे तीन माइनस एक बट्टे एक, अब यहाँ फिर है एक बट्टे चार, अब प्लस तीन बट्टे चार। अब इसके बाद फिर हमको क्या करना है यहाँ पर देखेंगे, अब ऐसे लिख लिए, यहाँ हम ऐसे कर लिए। अब देखिए इसको बटा पर जोड़ घटाव करना पड़ेगा, इसको भी, ठीक है, इसको अलग बटा पर जोड़ घटाव करना पड़ेगा। वीडियो को आप देखिए, लगातार देखिए, जिससे आपको बेहतरीन तरीका से दोस्तों समझ में आ जाएगा। अब देखिए इसका क्या करना पड़ेगा, चार और तीन का एलसीएम कितना हो जाएगा, तो बारह हो जाएगा, बारह हम लिख लिए। तो इसको क्या होगा, देखिए चार तिया बारह, तीन मरतबे में तो तीन पचे पंद्रह। दोस्तों आपको बटाबर का जोड़ घटाव आना चाहिए, अगर बटाबर का जोड़ घटाव नहीं आ रहा है तो हमारे प्ले लिस्ट में जाकर के और चेक कीजिए और बटाबर का जोड़ वहाँ से सीख सकते हैं। देखिए तीन चौक कितना होगा बारह, चार मरतबे में तो सोलह चौका चौंसठ, अब माइनस क्या हो जाएगा यहाँ बारह कम बारह, तो दोस्तों बारह हो गया।
अब नीचे वाला के भी एलसीएम कितना हो जाएगा, चार हो गया। तो देखिए एक प्लस क्या हो जाएगा, तीन। अब यहाँ पर हम अगर जोड़ घटाव अगर हम करना चाहें तो देखिए कितना हो जाएगा, चौंसठ को और पंद्रह को जोड़ लेंगे, चौंसठ और पंद्रह को आप जोड़िए तो नौ हो गया, सात उनासी हो गया। उसमें से कितना घटा देना हमको, बारह घटा देना है। जब ये बारह घटाएंगे दोस्तों तो कितना आ जाएगा हमको, यहाँ पर हमको आ जाएगा सड़सठ। लिखेंगे क्या, सड़सठ बटे बारह, और ये हो गया चार बटे चार हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये तो चार से चार कट गया, तो बच गया क्या, यहाँ पर, यहाँ पर बच गया हमको सड़सठ बटे बारह। तो इस प्रकार से दोस्तों हम आपको बता दें कि ये इसका क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा। अब हम देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको बता दिए क्या कि एक में जो पांच गो क्वेश्चन था वो सब बता दिए। अब हम देखेंगे क्या दूसरा का, दूसरा में भी दोस्तों चार गो क्वेश्चन है, उस चारों क्वेश्चन को हम बनाते हैं जो कि वीडियो में आप लगातार बने रहें। अब देखिए दोस्तों पहला का तो पांच गो क्वेश्चन था फर्स्ट नंबर में, तो उसको बना दिए। अब दूसरा क्या है, सही विकल्प चुनिए और अपने विकल्प का औचित्य दीजिए, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन है, यहाँ ऑप्शन दिया है दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन दिया है, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो इसी प्रकार से इसको बना करके दोस्तों ढूंढना है कि क्या आंसर आएगा। दोस्तों इसी प्रकार से ऑब्जेक्टिव एग्जाम में पूछा जाता है, तो हम बारीकी से बनाते हैं। और देखिए आप वीडियो को देखिए, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन लिखा गया है। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या करा है, टू टेन तीस डिग्री बटे वन प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री, ठीक है। अब देखिए इसको हम बना लेंगे कैसे, लिखेंगे क्या, टू गुने टेन तीस डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, तो टेन तीस डिग्री का वैल्यू हो जाएगा एक बटे रूट थ्री हो जाएगा, और बटे यहाँ फिर क्या लिख लेंगे, एक प्लस टेन स्क्वायर तीस है, तो यहाँ भी लिखेंगे एक प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक बटे रूट थ्री हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ होल स्क्वायर है तो दोस्तों होल स्क्वायर लिखेंगे। अब इसको क्या करेंगे, दो में एक से गुना करेंगे दो बटे रूट थ्री बटे क्या हो जाएगा, एक प्लस एक का स्क्वायर एक, और रूट थ्री का क्या हो जाएगा, तो रूट थ्री का दोस्तों होल स्क्वायर होता है नौ, तो नौ का क्या हो जाएगा, वर्गमूल तीन हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ डायरेक्ट तीन लिख लेंगे। अब इसको क्या करेंगे दोस्तों, इसके नीचे यहाँ हमको एक लिखना चाहिए। अब देखिए यहाँ नहीं कुछ था तो एक कर दिए, बटा पर के इसको जोड़ कर लेंगे, ठीक है। तो बटा पर के जोड़ करेंगे और लिखेंगे क्या, टू बटे रूट थ्री बटे में क्या लिखेंगे इसको तीन बटे में। अब देखिए इसको बटा पर के जोड़ कर लेते हैं, तो यहाँ हो जाएगा थ्री प्लस वन। अब यहाँ हो जाएगा क्या कि टू बटे रूट थ्री और बटे यहाँ टू बट फोर बटे थ्री हो जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, देखिए एक दो तीन है, इसको हम उल्टा पलटा लेंगे, दो बटे रूट थ्री और गुने लिखेंगे क्या, तीन बटे चार, ठीक है। अब देखिए यहाँ हम इसको काट लेंगे, दो दूना यहाँ चार हो जाएगा, ये तो इतना मतलब में ये कट जाएगा। अब इसके बाद हम फिर क्या कर सकते हैं, यहाँ देखिए यहाँ क्या करना पड़ेगा, तीन बटे टू रूट थ्री है। अब इसको क्या करना पड़ेगा, देखिए तीन को हम दोस्तों रूट तीन गुने रूट तीन लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं, तो इसको हम लिख सकते हैं। तो यहाँ क्या कर लेंगे, तीन के जगह हम लिखेंगे रूट थ्री और गुने रूट थ्री बट्टे में क्या टू रूट थ्री। अब इससे ये कट गया, बचा क्या रूट थ्री बटे टू। तो आपको बता दें कि रूट थ्री बटे टू किसका होता है मान, तो मान होता है साइन साठ डिग्री का होता है।
तो देखिए यहाँ साइन साठ डिग्री ऑप्शन नंबर है, जो कि ये ऑप्शन हम दोस्तों यहाँ पर मार लेंगे, ठीक है। अब इसका दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब देखिए यहाँ पर दूसरा का ये दूसरा नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री बटे one plus sorry one minus tan square पैंतालीस बटे वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री दे दिया। अब देखिए ऑप्शन नंबर है यहाँ टेन नब्बे, बी में एक है, सी में साइन पैंतालीस और डी जीरो है। अब इसको दोस्तों हमको निकालना पड़ेगा, तो देखिए कैसे निकालेंगे, एक माइनस, ठीक है, देखिए टेन पैंतालीस डिग्री का वैल्यू कितना होगा, एक होगा, तो यहाँ हम लिख लेंगे एक का स्क्वायर बट्टे में, फिर क्या करेंगे एक प्लस, यहाँ भी टेन पैंतालीस का एक होगा तो एक का स्क्वायर लिखेंगे क्या, एक माइनस एक का स्क्वायर एक होगा, अब बट्टे एक प्लस एक का स्क्वायर एक क्या होगा, जीरो बट्टे टू। अब दोस्तों जीरो में दो से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। मतलब समझ लिए कि जीरो में किसी भी संख्या से अगर भाग अगर दिया जाता है तो ऑलरेडी हो जाएगा क्या, तो यहाँ जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, तो डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। अब हम देखेंगे क्या, तीसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, दूसरा का तीसरा।